हाय फ्रेंड्स, best business nb channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप मुर्गी के छोटे चूजों के लिए, छोटे बच्चों के लिए Feed घर पर ही कैसे बना सकते हो। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे मित्र एक तो इनक्यूबेटर से चूजे निकालते हैं या फिर बाहर से चूजे मोल लाते हैं या फिर मुर्गी के नीचे अंडे रखकर चूजे बनाते हैं, लेकिन उनको दाना देते समय उनको दिक्कत आती है कि इनके Feed कौन सा दे। जी हाँ, क्योंकि Feed गलत देने से भी दोस्तों मुर्गियों के छोटे बच्चों में बीमारी आती है और वो पूरी तरह से स्ट्रांग नहीं होते और उनकी जो ग्रोथ है वो रुक जाती है। तो जी हाँ दोस्तों, अगर घर पे Feed बनाना है तो उसमें ध्यान रखना पड़ता है कि चूजों को सही तरह से प्रोटीन मिले। अब 100% प्रोटीन तो हम घर के Feed में नहीं दे सकते। बाजार में जो Feed मिलता है वो पूरी तरह से प्रोटीन युक्त होता है, उससे चूजों की ग्रोथ फास्ट होती है। अगर मान लो चूजों के साथ मुर्गी है, मुर्गी ने अंडों में से चूजे निकाले तो वो बाहर अपने साथ उनको घुमाती है, बाहर से वो थोड़ा बहुत प्रोटीन इकट्ठा कर लेते हैं। लेकिन फिर भी अगर उनको सही तरह से दाना बाहर भी नहीं मिला तो दोस्तों उनकी ग्रोथ रुक जाती है, वो थोड़ा स्लोली स्लोली बढ़ते हैं। इस वजह से घर का Feed देना जरूरी होता है। फिर वो आपके चूजों के साथ मुर्गी है या नहीं है इसका कोई मतलब नहीं है। आपके पास चूजे इनक्यूबेटर के हो, मोल लाए हो या और कहीं से आया हो, अगर चूजे आप पाल रहे हो तो उसे आपको घर का Feed देना ही पड़ेगा या फिर बाजार से मोल लाया हुआ Feed देना पड़ेगा। बाजार से मोल लाया हुआ जो Feed होता है दोस्तों वो थोड़ा महंगा जाता है, कॉस्टली जाता है, लेकिन उसमें 100% प्रोटीन होता है। 100% प्रोटीन होने के कारण चूजों की ग्रोथ सही तरह से होती है और चूजे जल्दी बड़े होते हैं और पूरी तरह से स्वस्थ रहते हैं। लेकिन अगर हम पैसे बचाने के लिए या फिर आपके बाजार में Feed नहीं मिलता, आपको कम क्वांटिटी में चाहिए, बाजार में डायरेक्ट 50 किलो की गोनी मिल रही है, ऐसी समस्या के लिए आप अपने घर का भी Feed बना सकते हो और चूजों को दे सकते हो। सिर्फ घर के Feed में इतना ही है कि 100% नहीं बट 75% तक प्रोटीन हम मैनेज कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको घर पे Feed बनाना है तो सबसे जरूरी होता है मक्का चूजों के लिए। उसके बाद में सेकंड हम उसमें राइस डाल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, चावल। अगर आपके पास पुराना बॉयलर, फिनिशर, स्टार्टर अगर कोई भी Feed है तो आप उसके साथ मिलाकर Feed बना सकते हो। अगर है तो अच्छी बात है, नहीं है तो नहीं डाला तो भी चलेगा। जी हाँ दोस्तों, राइस अगर आप 1.5 कटोरी ले रहे हो, जी हाँ, छोटे चूजों के लिए Feed जो है ना वो 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन, 5 दिन का ही बनाना, ज्यादा नहीं बनाना। तो आप जितना मक्का ले रहे हो उससे 1.5 गुना, जी हाँ दोस्तों, एक कटोरी मक्का लिया है तो 1.5 कटोरी आपको राइस लेना पड़ेगा। और आपके घर में जितनी भी दालों की वैरायटी है, जी हाँ, जैसे ये आप देख रहे हो ये अलग-अलग किस्म की दालें हैं, तो ये उसके बाद में अगर सोयाबीन वड़ी या सोयाबीन आपके पास है तो आप वो भी डाल सकते हो, मेरे पास नहीं था करके मैं वीडियो में नहीं बता रहा हूँ, बट सोया आप उसमें थोड़ा सा डाल सकते हो। तो सोया आपको कितना लेना है, जितना आप मक्का ले रहे हो, मान लो आप 100 ग्राम अगर मक्का ले रहे हो तो 40 ग्राम आपको सोया डालना है। जी हाँ, और इन सबको अच्छी तरह से मिक्सी में पीसना है। लेकिन मिक्सी में पीसने के पहले जो आपका सॉल्ट होता है दोस्तों, नमक, तो नमक की मात्रा आपको, मान लो आप डेढ़ कटोरी चावल के साथ एक कटोरी मक्का ले रहे हो तो नमक की मात्रा आपको सिर्फ इतनी सी रखनी है। जी हाँ दोस्तों, ज्यादा नमक नहीं डालना है, नहीं तो चूजे जो है वो Feed नहीं खाएंगे। उसके साथ दोस्तों एंटीबायोटिक के लिए जो हल्दी आती है, जी हाँ दोस्तों हल्दी पाउडर, वो भी आपको एकदम कम लेनी है। जी हाँ, मैं आपको बता दूं एकदम कम, अगर ज्यादा डाल दोगे तो इससे भी Feed नहीं खाएंगे चूजे। तो ये देखिए, ये आप दो चीजें इसमें मिला सकते हो। देखो ये परफेक्ट Feed बनाने का फार्मूला नहीं है, बट चूजों को हम इस देसी जुगाड़ से भी पाल सकते हैं, बड़ा कर सकते हैं। तो शुरुआती आप 8-10 दिन अगर आपके पास कोई ऑप्शन नहीं तो आप घर का Feed बनाकर चूजों को दे सकते हो। इन सभी चीजों में 75% तक प्रोटीन चूजों को मिल जाएगा और आपका चूजा पूरी तरह से स्वस्थ रहेगा। Feed के साथ साथ शुरू के 3 दिन आपको कोई भी एंटीबायोटिक चूजों को देना ही है। जी हाँ, जैसे लेक्सिन पाउडर हो गया, हॉकवेट पाउडर हो गया, टेट्रासाइक्लिन पाउडर हो गया, कोई भी एंटीबायोटिक आप पानी में 3 दिन चूजों को दीजिए। उसके बाद में मल्टीविटामिन आप पानी में दे सकते हो और उसके साथ ये Feed दे सकते हो। इससे आपका चूजा पूरी तरह से स्वस्थ रहेगा। लेकिन Feed और मेडिसिन देने से ही चूजा स्वस्थ नहीं रहता है दोस्तों। शुरू के शुरुआती 6 से 7 दिन बड़े महत्वपूर्ण होते हैं। 6 से 7 दिन आपको उसे सही टेम्परेचर में रखना पड़ेगा रात के समय। जी हाँ, दिन के समय में तो चूजा एडजस्टमेंट कर लेता है, बट रात के समय में अगर मौसम ठंडा है तो आपको टेम्परेचर 32 से 33 डिग्री सेल्सियस मैनेज करना पड़ेगा, आपका एक भी चूजा नहीं मरेगा। तो जी हाँ दोस्तों, आप भी चावल हो गया, पुराना Feed हो गया, जी हाँ दोस्तों चावल, नमक, हल्दी, पुराना Feed, मक्का, ये सब मिलाकर अपने घर पर ही दोस्तों चूजे के लिए, जी हाँ छोटे चूजों के लिए, मैं एक दिन से लेकर तो 10 दिन तक के चूजों की बात कर रहा हूँ, चूजों के लिए दोस्तों Feed बना सकते हो और अपने चूजों को पूरी तरह से स्वस्थ रख सकते हो। ये मैंने पूरी तरह से मिक्सचर कर लिया दोस्तों। अब मैं मक्के को अलग पीसूंगा और फिर इसमें मिला दूंगा। अपने को इसकी मोटाई इतनी रखनी है कि चूजा जो है वो इजीली खा सके। अभी मेरे पास डक के सिर्फ 2 ही चूजे हैं करके मैं ज्यादा Feed की जरूरत नहीं है, फिर भी Feed बना रहा हूं दोस्तों। तो आपका चूजा जो है ना उसकी चोच में इजीली जा सके इतना इसको बारीक पीसना है। इस तरह से आप घर पर Feed बनाकर अपने मुर्गियों के बच्चों को पूरी तरह से स्वस्थ रख सकते हो। आपको किसी तरह का कोई सवाल है या डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हो, हम आपके कमेंट का जवाब ज़रूर देंगे। और शुरुआती दिनों में चूज़ों की ब्रूडिंग करना ज़रूरी होता है, तो ब्रूडिंग किस तरह से की जाती है, किस तरह से टेम्परेचर मैनेज किया जाता है, ये सब जानकारी आपको हमारे ब्रूडिंग वाले वीडियो में मिलेगी, तो आप ब्रूडिंग वाला वीडियो भी ज़रूर देखिएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर कीजिएगा। आप सभी मित्रों का धन्यवाद।